अगर आपके भी CapCut ऐप में इंटरनेट प्रॉब्लम आता है तो उसको सॉल्व कैसे करना है आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो इसमें आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाएंगे। CapCut ऐप को ओपन करके उसका जो प्रो इफेक्ट होता है उसको आप यूज कैसे करेंगे ये भी इसमें आपको सिखाएंगे। दो नंबर में आपको बताएंगे CapCut ऐप में एक टेम्पलेट का ऑप्शन आता है, उसको जब भी आप ओपन करने जाएंगे ना तो उसमें आपको इंटरनेट प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा, तो उसको सॉल्व कैसे करना है ये भी इसमें सीखेंगे। तीन नंबर में आपको बताएंगे बहुत सारे लोग क्या करते हैं, गूगल को ओपन करके कोई टेम्पलेट को सर्च करते हैं और डायरेक्ट वहां से क्लिक करके CapCut ऐप में उस टेम्पलेट को यूज करते हैं, तो उसमें भी इंटरनेट प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है, तो उसको भी कैसे सॉल्व करना है सारा चीज स्टेप बाय स्टेप करके आपको दिखाएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको ले चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। सबसे पहले आपके मोबाइल में जो CapCut ऐप है उसको आप ऑन इंस्टॉल कर दीजिएगा। हम जो CapCut ऐप देंगे उसको आप डाउनलोड कीजिएगा। CapCut App Download कैसे करना है आप इस वीडियो में देख सकते हैं। इसमें आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाए हैं किस प्रकार से CapCut App Download करना है। इस वीडियो का लिंक दे देंगे नीचे, यहाँ से डायरेक्ट क्लिक करके CapCut App Download कर सकते हैं। डाउनलोड हो जाने के बाद चलिए आपको इंस्टॉल करके आपको दिखा देते हैं। हम अभी अभी उस ऐप को डाउनलोड किए तो कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा। बेस टू इस पर हम क्लिक करके इसको हम इंस्टॉल कर लेते हैं। सिंपल प्रोसेस है, इंस्टॉल करना आप सब जानते ही होंगे। इंस्टॉल हो जाने के बाद डन पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद इसको हम कट कर देते हैं। उसके बाद सबसे पहले आप vpn को ओपन कीजिएगा। तो हम यूज करेंगे सुपर vpn, आप भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सुपर vpn को ओपन करके हम इसको कनेक्टेड कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले ओपन होने देते हैं। उसके बाद कनेक्ट वाला बटन पे क्लिक करके इसको आप कनेक्टेड कर लीजिएगा। यहाँ पर आप स्टेप बाय स्टेप देखिएगा विदाउट स्किप किए। अगर आप स्किप कर देंगे तो भाई आपको समझ में नहीं आएगा, आप स्टेप बाय स्टेप देख लीजिए। तो कुछ इस प्रकार से हमारा vpn कनेक्टेड हो जाता है। उसके बाद इसको आप कट कीजिएगा, CapCut ऐप को ओपन कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से फर्स्ट इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप एग्री पे क्लिक कीजिएगा, ओके पे क्लिक कीजिएगा। ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा सेटिंग वाला ऑप्शन, उस पर आप क्लिक कीजिएगा। नीचे आपको देखने को मिल जाएगा बिजनेस क्रिएटर मोड, इसको आपको इनेबल करना होगा। उसके बाद ये कुछ इस प्रकार से जो भी ये करेगा, उसके बाद कुछ इस प्रकार से ये ओपन होकर के आ जाता है। यहाँ से आप कट वाला बटन पे क्लिक कीजिएगा। अब ये प्रो बन चुका है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके अलाउ पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले कोई एक वीडियो को ले लेते हैं। तो चलिए हम अपना एक वीडियो ले लेते हैं, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। यहाँ से हम इफेक्ट पे क्लिक करेंगे, वीडियो इफेक्ट पे क्लिक करके यहाँ से आपको प्रो इफेक्ट अप्लाई करके आपको दिखा देते हैं।
थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है तो हम होने देते हैं। तो कुछ इस प्रकार से इफेक्ट ओपन होकर के आ जाता है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे प्रो वाला जितना भी इफेक्ट है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जो भी आप इफेक्ट अप्लाई करना चाहते हैं वो आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। चलिए इसको अप्लाई करके आपको सामने दिखा देते हैं। कुछ इस प्रकार से अप्लाई हो चुका है। इसी प्रकार से आप प्रो इफेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। तो आप सब सीख लिए होंगे कि कैसे आप प्रो इफेक्ट अपने वीडियो में अप्लाई करेंगे। इसमें आपको कोई सा भी इंटरनेट प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। अब हम सीख लेते हैं CapCut ऐप का जो टेम्पलेट है उसको यूज कैसे करना है। तो चलिए हम यहाँ से बैक हो जाते हैं, आ जाते हैं CapCut ऐप के होम स्क्रीन पर, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। अब आप जैसे टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से इंटरनेट प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। तो इसको सॉल्व कैसे करना है देखते रहिए भाई ध्यान से। ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा बिजनेस वीडियो, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा। यहाँ पर भी आपको इंटरनेट प्रॉब्लम देखने को मिल गया है। अगर ऐसे ही आपको इंटरनेट प्रॉब्लम दिख रहा है तो एक बार आप क्या कीजिएगा, इसको आप क्लोज कीजिएगा, फिर से आप CapCut ऐप को ओपन करके देख लीजिएगा इफेक्ट आ रहा है या फिर नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते होंगे थोड़ा सा लोडिंग लेगा, तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि इफेक्ट आया या फिर नहीं आया है। तो ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा ऑल, ऑल पे क्लिक करके भी देख लेते हैं, यहाँ पर नहीं आया है। तो सिंपल सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके यहाँ पर सर्च करना है जो भी इफेक्ट आपको अप्लाई करना है। तो सिंपल ऊपर आपको एक देखने को मिल जाएगा हेलिंग थाईलैंड, इस पर हम क्लिक करते हैं और देख लेते हैं यहाँ पर आता है या फिर नहीं। जैसे कि आप सब देख सकते होंगे इंटरनेट प्रॉब्लम आ चुका है। उसके बाद आप बिजनेस पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको टेम्पलेट देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे यहाँ से इजीली आप यूज कर सकते हैं। तो आप सब समझ गए होंगे किस प्रकार से CapCut ऐप में टेम्पलेट को यूज करना है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। उसके बाद हैशटैग पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर भी हम देख लेते हैं कि आता है या फिर नहीं। यहाँ पर एक नंबर पे आ चुका है हेलिंग थाईलैंड, इस हैशटैग को ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको वो टेम्पलेट देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। यहाँ से जिस टेम्पलेट को आप यूज करना चाहते हैं इजीली कर सकते हैं। यहाँ पर आप स्टेप बाय स्टेप देखिएगा विदाउट स्किप किए। यहाँ पर आपको बता दिए हैं कि किस प्रकार से CapCut ऐप में टेम्पलेट को लाना है। अब सीख लेते हैं कैसे यूज करना है, ठीक है। इस टेम्पलेट को हम यूज कर लेते हैं, कुछ इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाएगा। यूज टेम्पलेट पे क्लिक कीजिएगा, gallery ओपन होकर के आ जाएगा। इसमें आप जिस वीडियो को ऐड करना चाहते हैं उसको आप ऐड कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर कोई सा भी एक वीडियो ले लेते हैं, ये वाला ले लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा लोडिंग लेगा, उसके बाद आपका वीडियो बना करके दे देगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। नीचे आपको देखने को मिल जाएगा अप्लाइंग स्मूथ स्लो मोशन, यहाँ पर आपको परसेंट देखने को मिल जाएगा, तो इसको हंड्रेड परसेंट होने देते हैं। तो यहाँ पर आप सब सीख गए होंगे किस प्रकार से CapCut ऐप का जो टेम्पलेट है यूज करना है, किस प्रकार से वीडियो को सेव करना है। ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा एड साउंड इन tiktok, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से आपका जो वीडियो है वो आपके gallery में सेव हो जाएगा। उसमें आपको कोई सा भी वाटर मार्क देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे।
अब हम सीख लेते हैं गूगल से कोई सा भी टेम्पलेट सर्च करके उसको आप CapCut ऐप में यूज कैसे करेंगे। तो चलिए इसको हम यहाँ से कट कर देते हैं। यहाँ से हम इसको बिल्कुल कट करके आ जाते हैं मोबाइल के होम स्क्रीन पर। चलिए आप सबके सामने लाइव प्रूफ दिखा रहे हैं। उसके बाद गूगल को ओपन करके यहाँ से हम कोई सा भी एक सर्च कर लेते हैं। आई सी एल एक टेम्पलेट है बाई technical sujit, मेरा ही वेबसाइट है, ठीक है। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। बहुत सारे लोग इस टेम्पलेट को जानते हैं और यूज भी करते हैं। तो कुछ इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाता है। नीचे आपको देखने को मिल जाएगा यूज this template, इस पर हम क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाएगा। अगर यहाँ से हम यूज करेंगे तो हो सकता है इंटरनेट प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। चलिए आपको करके दिखाते हैं। यूज टेम्पलेट इन CapCut, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो ये शायद ओपन नहीं होगा। जैसे कि आप सब देख सकते होंगे लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और अनेबल नेटवर्क कनेक्शन दिखा दिया, मतलब इंटरनेट प्रॉब्लम आ चुका है। तो इसको सॉल्व कैसे करना है चलिए वो भी आपको करके दिखाते हैं। तो सिंपल आप उसी टेम्पलेट पे ही रहिएगा, यहाँ से आप इसको मिनिमाइज कर दीजिएगा कुछ इस प्रकार से। उसके बाद CapCut ऐप पे प्रेस करके रखिएगा, ऐप इन्फो पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद जो भी इसका स्टोरेज और जो कैच बोला जाता है उसको आप ओपन कीजिएगा, क्लियर स्टोरेज पे क्लिक कीजिएगा, ओके पे क्लिक कीजिएगा तो इसका जो भी डाटा होगा ये क्लियर कर देगा। उसके बाद इसको आप कट कर दीजिएगा। फिर से आप गूगल को ओपन करके जिस टेम्पलेट को आप यूज करना चाहते हैं उस टेम्पलेट को ओपन कीजिएगा। यूज टेम्पलेट इन CapCut, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। अब ये टेम्पलेट CapCut ऐप में ओपन होकर के आ जाएगा। जैसे कि आप सब स्क्रीन पर देख सकते होंगे कुछ इस प्रकार से पूछेगा तो आप यहाँ से एग्री कर दीजिएगा। उसके बाद आपका जो टेम्पलेट है यहाँ पर ओपन होकर के आ चुका है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। कितना इजी है। यहाँ पर आपको सिंपल वे में समझा देना चाहते हैं, जब भी आप गूगल का जो टेम्पलेट है यूज करने के लिए जाएंगे उससे पहले CapCut ऐप का जो क्लियर डाटा है वो मतलब पूरा क्लियर कर दीजिएगा। उसके बाद यूज कीजिएगा, कुछ इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाएगा। यूज टेम्पलेट पे क्लिक कीजिएगा, अलाउ पे क्लिक कीजिएगा, gallery ओपन होकर के आ जाएगा। जिस वीडियो को ऐड करना चाहते हैं उस वीडियो को ऐड कीजिएगा, नेक्स्ट वाला बटन पे क्लिक कीजिएगा, थोड़ा सा लोडिंग लेगा, उसके बाद आपका वीडियो बना करके दे देगा। चलिए वो भी देख ही लेते हैं। तो कुछ इस प्रकार से हमारा वीडियो बन के तैयार हो चुका है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। अब इसको सेव कैसे करना है चलिए आपको करके दिखा देते हैं। एक्सपोर्ट वाला बटन पे क्लिक कीजिएगा, एक्सपोर्ट विदाउट वाटरमार्क इस पर आप क्लिक कीजिएगा, आपका वीडियो gallery में सेव हो जाएगा। तो हमें उम्मीद के साथ साथ पूरा विश्वास है कि ये वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।